नमस्कार, NagpurHulchul में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
लोणारा में डीडीयूजीकेवाय द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया। इस समारोह में पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद, परियोजना निदेशक तुषार मिश्रा, निदेशक doctor S M Rajan, doctor Swati Bodhankar, principal Central India College of Pharmacy Sagar Thakre, principal pharmacy संस्थान doctor Ravi Kalsait, principal Central India College of Pharmacy, doctor Madan Kadve, principal Central India Institute of Pharmacy और Beena PK, principal Central Nursing College ने भाग लिया था। डीडीयूजीकेवाय में एमएसएम जीवीबीएस के तहत छात्रों को कौशल विकास से संबंधित विभिन्न पाठ्यक्रम चलाए जा रहे हैं। डीडीयूजीकेवाय छात्रों को कौशल विकास के लिए कई प्रशिक्षण कार्यक्रम प्रदान करता है। डॉक्टर अनीस अहमद ने संबोधन में बताया कि राष्ट्रीय शिक्षा दिवस स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री, स्वतंत्रता सेनानी, विद्वान और प्रख्यात शिक्षाविद मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की जयंती पर मनाया जाता है। उन्होंने बताया कि मौलाना आज़ाद स्वतंत्र भारत में शिक्षा के प्रमुख वास्तुकार थे। उन्होंने टिप्पणी की कि मौलाना आज़ाद को प्रिय है कि स्कूल वो प्रयोगशाला है जो देश के भावी नागरिकों का निर्माण करती है। अनीस अहमद ने इस बात पर भी जोर दिया कि मौलाना आज़ाद ने उच्च और तकनीकी शिक्षा के लिए आधार स्तंभ तैयार किया है। श्री गुरु नानक देव जी की पाँच सौ बावनवीं जयंती निमित्त गुरबानी के प्रचार प्रसार केंद्र श्री कलगीधर सत्संग मंडल द्वारा आयोजित मध्य भारत में प्रभात सिमरन में सुबह चार बजे से छह बजे तक भक्तजनों का माथा ढांककर अनुशासन में हरि कीर्तन आयोजित किया है। प्रभात सिमरन के प्रवचन में संयोजक अधिवक्ता माधवदास ममतानी ने उपस्थित श्रद्धालुओं को बताया कि कार्तिक माह में अकाल पुरख परमात्मा का गुणगान करना विशेष फलदायी है। जिस प्रकार एक विद्यार्थी प्रतिदिन तो पढ़ाई करता है, परंतु परीक्षा के दिनों में अध्ययन का उसे विशेष लाभ मिलता है, ठीक उसी प्रकार कार्तिक माह में प्रभु सिमरन करने से गुरु महाराज का आशीर्वाद रूपी विशेष फल मिलता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार वर्ष में बारह चंद्रमा होते हैं। इन बारह माहों में कार्तिक आठवां माह है। प्राचीन ग्रंथों, किताबों एवं तथ्यों के अनुसार इस माह में दान, स्नान, तुलसी पूजन, हरि कीर्तन आदि धार्मिक गतिविधियों का एक विशेष महत्व है। पद्म पुराण के अनुसार कार्तिक माह धर्म, अर्थ, काम तथा मोक्ष देने वाला है। अतः कार्तिक माह के आरंभ होते ही तमाम श्रद्धालु काकड़ा आरती, दान, ब्रह्म मुहूर्त में स्नान तथा विभिन्न तरह से पूजा पाठ, प्रभु सिमरन व गायन करते हैं। पूज्य पंचायत क्वेटा समाज अपनी धार्मिक और सांस्कृतिक परंपरा में हमेशा अग्रणी मानी जाती है।
उसी परंपरा को मान देते हुए धन धन गुरु नानक देव जी महाराज के आगमन पुरब परब को समर्पित गुरु ग्रंथ साहिब की अगुवाई में पाठ साहिब का संपूर्ण समाज की उपस्थिति में किया गया। उसके उपरांत समाज में उत्कृष्ट कार्य करने वाले सदस्यों को समाज रत्न, समाज गौरव एवं वर्तमान कार्यकारिणी सदस्यों द्वारा कुशल कार्य करने पर उन्हें सम्मानित किया गया है। समाज रत्न का प्रथम पुरस्कार स्वर्गीय वीरूमल आहूजा एवं स्वर्गीय भगवान दास चूक के परिवार के सदस्य को दिया गया। उसके पश्चात समाज गौरव का पुरस्कार स्वर्गीय गोविंदराम वीरूमल आहूजा, लक्ष्मण दास ईसर दास चावला, स्वर्गीय श्रीमती कंचन देवी मखीजा के परिवार को दिया गया। इस अवसर पर समाज के पूर्व अध्यक्ष ओम प्रकाश थावर दास टूटेजा, कंवर चुग, जवाहर चुग को सम्मानित किया गया। तत्पश्चात वर्तमान कार्यकारिणी में कुशल कार्य करने हेतु नीरज टुटेजा, दिलीप चावला, लखे कस्तूरी एवं मनोज किंगरे को सर्वश्रेष्ठ कार्यकारिणी सदस्य का सम्मान देकर सम्मानित किया गया। समाज में निस्वार्थ सेवा कार्य के लिए सुंदरदास सचदेव, जीवनलाल किंगरे, उद्धवदास छोड़वानी, घनश्यामदास दात्रे, दानाराम बजाज, प्रेम आहूजा को भी विशेष सम्मान दिया गया। देश के प्रथम शिक्षा मंत्री भारत रत्न मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की 133वीं जयंती Nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष व विधायक विकास ठाकरे के मार्गदर्शन में अल्पसंख्यक विभागीय अध्यक्ष ओवैस कादरी की प्रमुख उपस्थिति में अल्पसंख्यक विभाग के शहर अध्यक्ष इरशाद अली के नेतृत्व में देवाड़िया कांग्रेस भवन में मनाई गई। ओवैस कादरी एवं इरशाद अली ने मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की जीवनी पर प्रकाश डालकर बताया कि भारत में शिक्षा के योगदान के साथ साथ देश की आज़ादी में उन्होंने जो भूमिका निभाई उसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। इस अवसर पर विभागीय उपाध्यक्ष अहमद खान, अकील अफसर, इमरान पठान, रिजवान रुमवी, ब्लॉक एवं अध्यक्ष ज्ञानेश्वर ठाकरे, वरिष्ठ उपाध्यक्ष हाजी समीर, सुरेंद्र मेश्राम, हाजी शहबाज, शायदा बेगम, निसार शेख, शहजाद खान, जुनेद अहमद, विजय निखारे, मनीष ठाकरे, मोहित वासवानी, जाबिर शेख आदि उपस्थित थे। कलमेश्वर पंचायत समिति के सभापति चुनाव में कोहली पंचायत समिति क्षेत्र के सदस्य तथा पूर्व सभापति श्रावण भिंगारे फिर एक बार सभापति पद पर निर्विरोध तरीके से निर्वाचित हुए। उनके खिलाफ किसी ने भी पर्चा नहीं भरा। ओबीसी आरक्षण रद्द होने की वजह से कलमेश्वर तहसील से दो सदस्य के पद भी रिक्त हुए थे। इसमें सभापति श्रावण भिंगारे का भी पद रिक्त हुआ था और इस वजह से सभापति पद का प्रभार उपसभापति जयश्री वालके पिछले नौ महीने से संभाल रही थी। जिलाधिकारी द्वारा सभापति पद का कार्यक्रम 11 नवंबर को घोषित हुआ और उसी के चलते आज चुनाव हुआ। कलमेश्वर तहसील में सभी सदस्य कांग्रेस पार्टी के होने की वजह से किसी ने भी उनके खिलाफ पर्चा नहीं भरा था। इसी वजह से वह निर्विरोध निर्वाचित हुए।
पिछले महीने हुए उपचुनाव में श्रावण भिंगारे ने फिर एक बार धमाकेदार जीत दर्ज की थी। इस बार उनके खिलाफ भाजपा ने जोरदार प्रचार किया, लेकिन श्रावण भिंगारे के पिछले चौदह महीनों के कामकाज को देखते हुए जनता ने उनको फिर एक बार साथ दिया। सभापति पद पर निर्वाचित होने पर तालुका के सभी पदाधिकारियों तथा कार्यकर्ताओं ने उनका अभिनंदन किया। भारतीय जनता पार्टी Nagpur महानगर तर्फे केसरी राशन कार्ड नागरिकों को अनाज मिलने हेतु भव्य जाहिर मोर्चा सोमवार को सुबह 11 बजे स्टेडियम से जिलाधिकारी कार्यालय तक जाने वाला है। इसी के सिलसिले में आज भारतीय जनता पार्टी कामगार आघाड़ी शहर के सभी पदाधिकारियों को बुलाकर मोर्चे के बारे में अध्यक्ष ने बताया तथा जानकारी दी। भास्कर पराते ने कहा कि आज भी नागरिकों को अनाज न मिलने से भूखमरी के कारण लोगों का बेहाल हो रहा है। हजारों नागरिकों की आधार नोंदणी नहीं कराई गई है, इसलिए सभी को अनाज से वंचित रहना पड़ रहा है। इसलिए सभी के आधार सेटिंग करके जल्द से जल्द नगर के सभी गरीब और गरजू नागरिक को राज्य सरकार द्वारा मुफ्त राशन देने की योजना बनाने की मांग कर रहे हैं। इस बैठक में भाजपा शहर महामंत्री जयसिंह कछवा, राम आम्बुलकर ने भी पदाधिकारियों को मार्गदर्शन करते हुए कहा कि महाविकास आघाड़ी सरकार कोई काम की नहीं है। सरकार गरीबों का अनाज छीन रही है। आप सभी लोग इस मोर्चे में बड़े पैमाने पर शामिल होकर सरकार का विरोध करें ताकि सरकार जागरूक होकर गरीब जनता को मुफ्त में राशन दे। डीसीपी गजानन राजमाने द्वारा अपने परिक्षेत्र अंतर्गत आने वाले सभी पुलिस थाना क्षेत्र में सार्वजनिक जगहों पर अवैध रूप से लगाए गए बैनर, पोस्टर और होर्डिंग्स को हटाने के बाद इन पोस्टरों को लगाने वालों के खिलाफ पुलिस थानों में मामले दर्ज किए गए हैं। सार्वजनिक जगहों पर बड़े-बड़े बैनर और होर्डिंग लगाकर कई गुंडे अपनी पब्लिसिटी कर रहे हैं। इसके चलते परिसर में दहशत निर्माण हो रही है। बिना अनुमति के लगाए गए इन बैनर और होर्डिंग के खिलाफ पांचपावली, शांतिनगर और गणेशपेठ पुलिस थाना अंतर्गत तीन कार्रवाइयां कर आरोपियों पर मामले दर्ज किए गए हैं। इसके साथ ही अन्य कई जगहों पर लगाए गए बड़े-बड़े बैनर और पोस्टर को भी मनपा के प्रवर्तन विभाग की मदद से निकाला गया है। उधर समता नगर में वन विभाग के कंपाउंड के पास खाली जगहों पर रोजाना शाम के समय असामाजिक तत्वों का डेरा लगने लगा है, जहां शराब की पार्टियां चलती हैं, जिससे नागरिक परेशान हैं। इसके साथ ही डीसीपी गजानन राजमाने ने नागरिकों से आह्वान किया है कि अगर परिसर में आपराधिक प्रवृत्ति के गुंडों के बैनर या पोस्टर कहीं लगे हुए दिखाई देते हैं तो तुरंत इसकी जानकारी पुलिस को दें। हैहवंश शिरोमणि राज राजेश्वर सहस्त्रबाहु महाराज जन्मोत्सव निमित्त पूजन एवं प्रसाद वितरण का आयोजन कसारपुरा इतवारी में स्थित हनुमान मंदिर में किया गया। इस अवसर पर हैहयवंशीय क्षेत्रीय कसार समाज के अध्यक्ष अरुण चौरिया, सचिव सुनील लखेटे, सह सचिव शिव चौरिया, सदस्य छोटू चौरिया, विनोद खमेले, अशोक खमेले, अनुराग चौरिया, प्रशांत सुशील चौरिया, आकाश चौरिया, गोपाल लखेटे, उज्जवल खमेले, ऋषभ चौरिया, योगेंद्र ताम्रकार, बहादुर खमेले, सुशील चौरिया, मनोज चौरिया, सरिता चौरिया, कंचन चौरिया, उर्मिला चौरिया, राखी चौरिया, श्रेया चौरिया, नीलिमा चौरिया आदि ने उपस्थित होकर कार्यक्रम को सफल बनाने में अपना योगदान दिया। कार्यक्रम का आयोजन कसारपुरा मित्र मंडल द्वारा किया गया था। उज्जवल गौरक्षण ट्रस्ट बहादुरा ग्राम उमरेड रोड Nagpur में गोपाष्टमी पर गौ माता का पूजन विधायक गिरीश व्यास एवं श्रीमती शोभा व्यास के हाथों संपन्न हुआ। पीपल के पेड़ की छांव में सप्त गौ मंदिर में सात गाय बछड़े की पूजा अर्चना कर साड़ी ओढ़ाई गई, गुड़, हरा चारा एवं मिठाई खिलाई गई। पुष्पमाला पहनाकर गौमाता का स्वागत कर आशीर्वाद लिया। उज्जवल गौरक्षण ट्रस्ट के अध्यक्ष महेंद्र कटारिया, महामंत्री भारत भूषण मदान, किशोर पाटिल, चंद्रभान डाबरे, बहादुरा ग्राम पंचायत के पूर्व सरपंच नरेंद्र नांदुरकर ने भी गौमाता का पूजन कर आशीर्वाद प्राप्त किया। सप्त गौ मंदिर की फेरी सभी गौ भक्तों ने संयुक्त रूप से ली। गौ माता को मावा लापसी का भोग लगाया गया। लाभार्थी अजित बाबू नथमलजी कोठारी परिवार हस्ते किशोर कोठारी ने लिया है। मैनेजर डिकाटे, अनिल बोरकर, तिवारी व लांजेवार ने व्यवस्था में सहयोग प्रदान किया। Dayalbagh Radha Swami Satsang association of North America, Maryland America द्वारा फरवरी मार्च 2022 में होली के अवसर पर न्यू जर्सी में कृषि परिस्थिति की अंतर्राष्ट्रीय केंद्र का उद्घाटन होगा। कृषि परिस्थिति की अंतर्राष्ट्रीय केंद्र कृषि परिस्थिति के क्षेत्र में शोध एवं विकास के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय केंद्र के रूप में कार्य करेगी। आईसीए खाद्य की आसमान उपलब्धता, संसाधन प्रवण कृषि प्रणाली, वरना की वृहद कटाई, जल का अभाव, जैव विविधता हानि, मृदा क्षरण जैसे वर्तमान एवं भविष्य की वैश्विक चुनौतियों के समाधान हेतु उपाय मानदंड तैयार करने के लिए पूरी दुनिया से शोधार्थियों, वैज्ञानिकों, पेशेवरों, सामुदायिक एवं विचारशील नेताओं, प्रशासकों, प्रसिद्ध बहुराष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय संगठनों को आमंत्रित करेगी। राधा स्वामी सत्संग सभा दयालबाग आगरा, उत्तर प्रदेश एक धार्मिक तथा धर्मार्थ संस्था, Dayalbagh educational institute Dayalbagh alumni and friends association of DEI DEI की गैर लाभकारी सहयोगी संस्था आईएनसी कोलंबिया मैरीलैंड तथा अपनी स्थापना काल से ही डीईआई की सहयोगी गैर लाभकारी गैर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संस्था स्फीहा जैसी एक अन्य संस्था भी आईसीए का सह प्रायोजक करेगी। प्रमुख प्रायोजक राधा स्वामी सत्संग सभा ने एक हेल्थ केयर हैबिटेट के रूप में दयालबाग कॉलोनी की स्थापना इस समुदाय के कार्यकर्ताओं की सतत निस्वार्थ तन मन धन तथा सूरत की सेवा और यहाँ के परम पूज्य आचार्यों के प्रयासों की बदौलत की है।
संकटग्रस्त जनता, अन्यायग्रस्त किसान, अत्याचारग्रस्त महिला, उपेक्षित छात्र और सरकारी नौकरी में भर्ती के नाटक में फंसे विद्यार्थियों की कतार में अब राज्य सरकार ने एसटी कर्मचारियों को भी लाकर खड़ा कर दिया है। समय पर वेतन नहीं मिलने के कारण एसटी कर्मचारियों के परिवार पर गुजर बसर का संकट होने के दौर में ठाकरे सरकार केवल आंदोलनकारी कर्मचारियों पर निलंबन की कार्रवाई कर उनके जख्मों पर नमक छिड़क रही है। इस कारण एसटी कर्मचारियों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर भारतीय जनता पार्टी अब राज्य भर में संघर्ष जारी रखेगी। इस आशय की चेतावनी भाजपा के शहर अध्यक्ष एवं विधायक प्रवीण दटके और जिलाध्यक्ष अरविंद गजभिये ने एक प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से दी है। दटके व गजभिये ने कहा कि राज्य परिवहन महामंडल की लापरवाही के कारण समय पर वेतन नहीं मिलने से विभिन्न डिपो में कार्यरत तीस से अधिक कर्मचारियों ने डिप्रेशन में अपनी जान दे दी। तब भी ठाकरे सरकार ने इस पर साधारण संज्ञान तक नहीं लिया। उन्होंने आरोप लगाया कि हड़ताल को समाप्त करने के लिए पुलिस बल का उपयोग करते हुए हड़ताल का दमन किए जाने के कारण कर्मचारियों में भय है। संस्कार ही अध्यात्म का मूल है। शारीरिक और मानसिक शुद्धि संस्कारों से ही संभव है। यह उद्गार विंध्य पीठाधीश्वर बालयोगी अंतर्राष्ट्रीय संत संजय महाराज ने व्यक्त किए। अखिल विश्व सरयूपारीण ब्राह्मण महासभा की ओर से अमृत भवन उत्तर अंबाझरी मार्ग में आयोजित श्री राम कथा के पांचवें दिन का पुष्प पिरोते हुए संत संजय महाराज ने कहा कि यज्ञ परमात्मा का स्वरूप है। इसी के द्वारा ब्रह्म नर रूप में अवतरित हुआ है। यज्ञ से श्रेष्ठ कोई कर्म नहीं है। यज्ञ से ही चित्त की शुद्धि शास्त्रोक्त है। कथा के मुख्य यजमान महासभा के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष रामनारायण मिश्र व सावित्री मिश्र, राजेश प्रसाद पांडे व शशिकला पांडे, रविंद्र कुमार पांडे व अरुणा पांडे है। गुरुवार के यजमान शैलेश पांडे तथा ब्रजेश मिश्र थे। रामकथा का समय प्रतिदिन दोपहर तीन बजे से शाम के सात बजे तक रहेगा। आज हनुमान चरित्र व सुंदरकांड होगा। कल तेरह नवंबर को कथा में श्री राम राज्याभिषेक के बाद शाम पाँच बजे पूर्णाहुति, रात आठ बजे महाप्रसाद होगा। कार्यक्रम की सफलता के लिए महामंत्री राजेश पांडे, ओम प्रकाश मिश्र, प्रेम शंकर चौबे, रत्नेश्वर तिवारी, केशवकांत तिवारी, शैलेश पांडे, जयराम दुबे, जीवन शुक्ला आदि सदस्य एवं पदाधिकारीगण प्रयासरत है। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी पदाधिकारियों ने भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की जयंती सदर में मनाई। इस अवसर पर प्रदेश सचिव सैयद मुमताज, जकी शफी, गणेश फुलसुंगे, गिज्जू ठाकुर, अंजना मडावी, पिंटू कोटुरवार, विजय मदने, अखिलेश राजन ने उन्हें पुष्पांजलि देकर उनका अभिवादन किया। इस अवसर पर बड़ी संख्या में प्रदेश व जिला स्तरीय कांग्रेस पदाधिकारी व कार्यकर्तागण उपस्थित थे।
छठ पर्व सूर्य उपासना का पर्व है, जिसके अंतर्गत डूबते हुए सूर्य की आखिरी किरण और उगते हुए सूर्य की पहली किरण को अर्घ्य देने की परंपरा है। उदयांचल भगवान सूर्य को अर्घ्य देकर छठ महापर्व का समापन धूमधाम से किया गया। अंबाझरी तालाब पर भारी संख्या में श्रद्धालुओं की उपस्थिति रही। चार दिनों से रखा गया निर्जला कठिन व्रत उगते सूर्यदेव व छठ मैया की विधिवत पूजा कर उनसे आशीर्वाद मांगा और व्रत समाप्त किया। अंबाझरी सहित अन्य पूजा घाटों पर प्रातः चार से ही छठ व्रतियों ने मिलकर छठ गीत गाते हुए छठ महापर्व की पूजा करने तालाब पर पहुंची। तालाबों पर बने पूजा घाटों पर उत्तर भारतीय द्वारा तैनात सेवाधारियों ने छठ व्रतियों को सहयोग कर छठ मैया के चरणों में वंदना की और उनसे आशीर्वाद मांगा। उत्तर भारतीय सभा के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष उमाकांत अग्निहोत्री, विदर्भ अध्यक्ष डीबी सिंह एवं जिला अध्यक्ष राम प्रताप शुक्ला, छठ पूजा समिति अध्यक्ष राकेश सिंह के नेतृत्व में प्रतिवर्ष की तरह इस वर्ष भी छठ व्रतियों को निःशुल्क पूजा घाट उपलब्ध कराया गया व फल, फूल, दूध व पूजन सामग्री का निःशुल्क वितरण किया गया। छठ महापर्व पूजन उपरांत उत्तर भारतीय सभा के सेवादारों ने तालाब के किनारे बने घाटों की साफ सफाई कर पर्यावरण संरक्षण की भी जिम्मेदारी निभाई। भारत में किताबों के प्रकाशन के लिए सबसे बड़े प्लेटफॉर्म नोशन प्रेस ने मराठी भाषा के साहित्य के प्रकाशन के क्षेत्र में प्रवेश की घोषणा की। यह अपनी किताबों को प्रकाशित करवाने और दुनिया भर में पाठकों तक पहुंचने की इच्छा रखने वाले मराठी भाषा के लेखकों के लिए अच्छी खबर है। आसानी से इस्तेमाल किए जाने वाले ऑनलाइन टूल्स की मदद से लेखक महज तीन चरणों में अपनी किताबें प्रकाशित करवाकर उन्हें स्टोर्स में रखवा सकते हैं। किताबों के प्रकाशन की प्रक्रिया में लेखकों को किसी भी समय ज़रूरत पड़ने पर पूर्ण रूप से समर्पित सहयोग चैट और ईमेल के माध्यम से दिया जाता है। यह प्लेटफॉर्म हिंदी, तमिल, बंगाली और मलयालम लेखकों को उनकी किताबों के प्रकाशन में मदद देती है। इसका मतलब यह है कि भारतीय लेखक पेपर बुक और ई बुक दोनों फॉर्मेट में अपनी पसंदीदा भाषा में अपनी कहानियाँ प्रकाशित कर सकते हैं, जिनकी बिक्री सौ से ज़्यादा देशों में पाठकों को की जा सकती है। नोशन प्रेस के सीईओ नवीन वलसा कुमार ने लॉन्च के अवसर पर कहा, भारतीय भाषाओं में किताबों की डिमांड काफ़ी बढ़ रही है। आने वाले समय में यह डिमांड और तेज़ी से बढ़ेगी। मध्य रेल भारत स्काउट एवं गाइड Nagpur मंडल द्वारा भारत स्काउट गाइड के स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में मंडल रेल प्रबंधक कार्यालय के प्रांगण में कोविड प्रोटोकॉल का अनुपालन करते हुए झंडा वंदन का कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में मंडल रेल प्रबंधक एवं अध्यक्षा रुचा खरे स्काउट एवं गाइड मुख्य अतिथि के रूप से उपस्थित थी और अपर मंडल रेल प्रबंधक एवं मुख्य जिला आयुक्त जयसिंह तथा अपर मंडल रेल प्रबंधक पीएस खैरकर विशेष रूप से उपस्थित थे। वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त आशुतोष पांडे एवं जिला आयुक्त स्काउट के मार्गदर्शन में आयोजित इस कार्यक्रम के दौरान स्काउट एवं गाइड के सदस्यों द्वारा स्काउट गाइड प्रार्थना गीत तथा झंडा वंदन करके गीत गाया गया। इसके पश्चात मंडल रेल प्रबंधक एवं अध्यक्षा रुचा खरे, भारत स्काउट एवं गाइड Nagpur मंडल नवनियुक्त जिला आयुक्त गाइड पूर्णिमा तलवारे, वरिष्ठ राजभाषा अधिकारी, नवनियुक्त सहायक जिला आयुक्त गाइड वीरा नगरकर, सहायक मंडल भौतिक चिकित्सा अधिकारी तथा सहायक जिला आयुक्त स्काउट विनोद वन्नलवार, सहायक मेंटेनेंस इंजीनियर का सत्कार किया गया। वरिष्ठ राजभाषा अधिकारी एवं जिला आयुक्त पूर्णिमा तलवारे गाइड के सहयोग से आयोजित इस कार्यक्रम में मंडल के सभी शाखाधिकारी, अधिकारी एवं बड़ी संख्या में रेल कर्मचारी उपस्थित थे। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा रविवार को प्रातः साढ़े छह बजे केंद्र परिसर में प्रातःकालीन संगीत सभा ब्रह्मनाथ का आयोजन किया गया है। इस आयोजन में मुंबई के प्रसिद्ध वायोलिन वादक पंडित मिलिंद रायकर द्वारा वायोलिन वादन की प्रस्तुति दी जाएगी। पंडित मिलिंद रायकर पद्मश्री पंडित डी के दातार एवं पद्म विभूषण गान सरस्वती किशोरी अमोनकर के शिष्य है। इन्होंने प्रारंभ में गोवा के प्रसिद्ध वायलिन वादक प्रोफेसर ए पी डाकोस्टा से पश्चिमी संगीत का अध्ययन प्राप्त किया। बाद में वे हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में स्थानांतरित हो गए और अपने पिता स्वर्गीय अच्युत रायकर, पंडित बी एस मठ धारवाड़ एवं पंडित वसंतराव काडनेकर गोवा से हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा प्राप्त की। इन्हें कई पुरस्कारों और उपलब्धियां प्राप्त है। इसमें ऑल इंडिया रेडियो द्वारा गोल्ड मेडल, सुरमणि युवोन्मेष पुरस्कार 2005, इंटरनेशनल जायंट्स अवार्ड 2013, स्पंदन सोकियो पुरस्कार 2016 आदि पुरस्कारों का समावेश है। पंडित मिलिंद रायकर हृदयेश आर्ट्स मुंबई द्वारा स्वर प्रज्ञा की उपाधि से सम्मानित है। वे इटली में सिविटेला रानरी फाउंडेशन से फेलोशिप प्राप्त करने वाले पहले संगीतकार हैं। इस प्रस्तुति का प्रसारण आरएआई टेलीविज़न इटली में किया गया था। बेलीशॉप मोतीबाग रेलवे कॉलोनी स्थित प्राचीन श्री शिव मंदिर में छठ पूजा का आयोजन किया गया। मंदिर परिसर में बनी कृत्रिम टैंक में व्रतियों ने डूबते सूर्य व सातवें दिन सुबह उगते सूर्य को अर्घ्य देकर हवन व आरती कर दो दिवसीय कठिन व्रत की पूर्णता की। इस समय बड़ी संख्या में उत्तर भारतीय समुदाय के श्रद्धालु उपस्थित थे। इस अवसर पर आतिशबाजी भी की गई। सभी ने छठ पूजा की, एक दूसरे को बधाई दी। पंडित राजेश द्विवेदी ने हवन पूजा कराया। आयोजन की सफलतार्थ आनंद सिंह, प्रकाशराव गुंडूराव, पी सत्याराव, डॉक्टर प्रवीण डबली, अनिल शर्मा सहित सभी श्रद्धालुओं ने सहयोग किया। हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी प्राचीन शिव मंदिर परिसर में स्थित आंवला पेड़ के नीचे आंवला नवमी उत्सव का आयोजन किया गया है। उत्सव के दौरान महिलाओं द्वारा आंवले के पेड़ की पूजा कर उसी पेड़ के नीचे बैठकर परिवार के सदस्य भोजन प्रसाद ग्रहण करते हैं। आयोजकों ने इस उत्सव में शामिल होने व मंदिर परिसर में प्रस्तावित सौंदर्यीकरण के कार्य में सहयोग का आह्वान किया गया है।
हिंगना तालुका स्थित डिगडोह में छठ पर्व भक्ति और बड़े उत्साह के साथ मनाया गया। पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग ने डिगडोह देवी में छठ पूजा समिति की ओर से पहली से दसवीं कक्षा के विद्यार्थियों को स्कूल उपयोगी वस्तुएं वितरित की। क्षेत्र की 300 विद्यार्थियों को स्कूल सामग्री वितरित की गई। इस समय पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग, निको ग्रुप के ए बी पांडे, जिला परिषद महिला बाल कल्याण सभापति उज्ज्वला बोढारे, जिला परिषद सदस्य दिनेश बंग, रश्मि कोटगुले, आकाश रंगारी, उमेश सिंह राजपूत, धनराज कोटगुले, केदार प्रसाद शर्मा, भवानी शर्मा, रमेश सिंह राजपूत, प्रदीप कोटगुले, ग्राम पंचायत सदस्य मंगला रड़के, हर्षलाल मेश्राम आदि प्रमुख रूप से उपस्थित थे। कार्यक्रम को सफल बनाने में रविकांत चतुर्वेदी, शशिकर चतुर्वेदी, ग्राम पंचायत सदस्य राहुल पांडे, रोहित यादव, लक्की सिंह, अभिषेक सिंह, आदर्श चतुर्वेदी, सानू पांडे, मयंक कोटगुले, आशीष सिंह, मनीष तिवारी, आकाश गिरी, मुन्ना विश्वकर्मा, शिवशंकर चतुर्वेदी, आदित्य सिंह, अजय प्रधान, श्रीराम सिंह, सिद्धार्थ सिंह, संदीप यादव, पद्माकर चतुर्वेदी, राहुल यादव, अनुज सिंह, अनिकेश तिवारी, सुनील गोंड, संदीप मिश्रा, नीलेश तिवारी, नीलेश शर्मा, अनिश सिंह, कमल यादव, लतिकेश बारी, पवन तिवारी, आकाश गिरी, शुभम तिवारी, कृष्णा यादव आदि सह छठ पूजा समिति डिगडोह के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं ने अथक परिश्रम किए। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने गुरुवार को एक प्रतिष्ठान पर कार्रवाई करते हुए पचास हजार रुपये का जुर्माना वसूला। टीम ने बयालीस मंगल कार्यालय, 25 मंदिर, 9 मस्जिद, उनसठ स्कूल कॉलेज और छह अन्य धार्मिक स्थलों का निरीक्षण किया। कुल मिलाकर 141 स्थानों का निरीक्षण किया गया। वहां उपस्थित लोगों को मनपा क्षेत्राधिकार के अंतर्गत लागू कोविड नियमों और टीकाकरण प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी गई। साथ में यह भी चेतावनी दी गई कि कोई नागरिक यदि संबंधित प्रतिष्ठान के अनुसार दो या कम से कम एक डोज लेकर नहीं आता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने यह कार्रवाई की।
तो NagpurHulchul में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।